अमेरिका में राश्टपती चुनाव के प्रोजेक्शन नतीजों में रिपब्लिकन उम्मीदवार डोनाल्ड ट्रम्प आगे हैं और 270 के आंकडे को पार कर चुके हैं। डेमोक्रेट उम्मीदवार कमला हैरिस उनसे काफी पीछे रह गई हैं। इस चुनाव के नतीजों का असर सिर्फ अमेरिका में ही नहीं बलकि पूरी दुनिया पर होने वाला है। खासतोर पर उन इलाकों पर जो लंबे समय से युद्ध छेल रहे हैं। एक तरफ 32 महीने से रूस और यूकरेन की जंग जारी है। तो दूसरी तरफ घजा में भी बीते एक साल से इसराइली हमले जारी हैं। और फिर सितंबर 2024 के आखरी हफते से इसराइल ने लेबनान पर भी हमला कर दिया। इसराइल को घजा और लेबनान में अमेरिका की जो बाइडन सरकार के सपोर्ट के चलते अरब अमेरिकी वोटर डेमोक्रेटिक पार्टी के पाले से खिसकने लगे थे। घजा युद्ध को लेकर ही अमेरिकी मुसलिम बाइडन और हैरिस प्रशासन से काफी नाराज थे फिर लेबनान युद्ध ने उनके घुस्से को और ज्यादा भलका दिया। ऐसे में ये जानना जरूरी है कि टरंप की जीत से क्या युद्ध खत्म होने की संभावना होगी या फिर ये जंग और ज्यादा विक्राल रूप ले सकती है। वाइट हाउस की रेस में शामिल दोनों ही प्रमुख उम्मीदवार इसराइल के प्रतीप पुर्जोर समर्थन जताते रहे हैं। डोनल्ड टरंप के जीतने पर भी मिडल इस्ट में युद्ध के खत्म होने की संभावना काफी कम है। डोनल्ड टरंप 7 अक्टूबर को इसराइल पर हुए हमास के हमले की खुल कर आलोचना करते रहे हैं। इस हमले में करीब 1200 इसराइली मारे गए थे और 251 लोगों को हमास के लड़ाकों ने बंधक बना लिया था। टरंप ने घजा के लोगों के प्रती बेहत कम सहानू भूती जाहिर की है जबकि इसराइली हमले में 43,000 से ज़्यादा लोगों की मौत हो चुकी है। जुलाई के महीने में इसराइली प्रधान मंतरी नेतनियाहू से मुलाकात के दौरान डोनाल्ड टरंप ने हमास पर पूर्ण विजय यानि पूरी जीत हासिल करने को कहा था। हाला कि उन्होंने घजा को लेकर कहा था कि फिलिस्तीनियों की हत्या बंध होनी चाहिए लेकिन टरंप ने इसके साथ ये भी जोड़ा था कि नेतनियाहू जानते हैं कि वो क्या कर रहे हैं। डोनल्ड टरंप वही शक्स हैं जिन्होंने राष्ट परती पद पर रहते हुए दुनिया भर के विरोध के बावजूद विवादित जेरुशलम इलाके को इसराइल की राजधानी के तौर पर माननेता दी थी जबकि दुनिया के कई देश आज भी तेलवीव को इसराइल क की राजधानी के तौर पर माननेता देते हैं इसके अलावा ट्रंप ने अपने पहले कारेकाल में कई अरब देशों और इसराइल के बीच अबराहम अकॉड के जरिये सामान्य संबंद स्थापित करवाए थे साथ ही ट्रंप ने ओबामा के कारेकाल में इरान के साथ की गई न्यूकलियर डील से भी अमेरिका को अलग कर लिया था खास बात ये कि इसराइल भी इस डील का विरोध कर रहा था हाना कि 2020 में ट्रंप के पीस प्लान की वजह से नेतनियाहु के साथ उनके रिष्टे थोड़े तल्ख हो गए थे इस प्लान के मताबिक दो राश्ट्र समाधान यानी टू नेशन सल्यूशन के साथ इस्ट जेरुशलम को फिलिस्तीन की राजधानी बनाया जाना था लेकिन ट्रंप के इस प्रस्ताव का फिलिस्तीनियों ने कड़ा विरोध जताया क्योंकि इसमें फिलिस्तीन का एक बड़ा हिस्सा इसराइल को देने की बाद थी वही नेतनियाहु ने इस प्लान का फाइदा उठाने की कोशिश करते हुए फिलिस्तीन के वेस्ट बैंक को इसराइल में शामिल करने का एलान कर दिया जिसके बाद ट्रम्प का पीस प्लान फेल हो गया ट्रम्प नेतनियाहु के इस कदम से सहमत नहीं थे उन्होंने अमेरिकी पब्लिकेशन एक्जियोस से कहा था कि मैं बहुत घुसे में था ये बहुत ज्यादा हो रहा था हाला कि अपने पहले कारेकाल में मुसल्मानों के अमेरिका आने पर पाबंदी लगाने और नेशनल रजिस्टर बनाने की बात करने वाले डोनाल्ड ट्रम्प ने इस बार अपने चुनावी अभियान में अमेरिकी मुसल्मानों को लुभाने की खूब कोशिश की है उन्होंने अरब अमेरिकियों की बड़ी आबादी वाले स्विंग स्टेट मिशिगन में जंग को खत्म करने की बात कही है हाला कि ट्रम्प ने अपने बयान में घाजा और इसराईल का खिर नहीं किया जब मिडलीस्ट में शान्ती और स्थिरता आएगी वहीं कमला हैरिस की अगर बात करें तो वो टोनल टरंप की तुलना में घजा के पीडितों को लेकर ज्यादा मुखर रही है उन्होंने लगातार इसराइल पर जंग खत्म करने और बंधकों की रिहाई के लिए डील को स्वीकार करने का दबाव डाला है जुलाई में जब हैरिस नितनियाहु से मिली थी तो उन्होंने दो टूक शब्डों में कहा था कि वो गजा के लोगों के उत्पीरन पर चुप नहीं रहेंगी कमला हैरिस ने कहा था कि इसराइल को अपनी आत्मरक्षा का अधिकार है लेकिन उसका तरीका माइने रखता है गजा में बीते महीनों में जो कुछ हुआ वो दिल दहलाने वाला था कमला हैरिस ने लेबनान बार्डर पर शांती की इच्छा भी जताई लेकिन इसे लेकर उन्होंने कोई प्लान पेश नहीं किया है हाला कि बाइडन प्रिशासन भी जाहिर तोर पर लगातार इसराइल पर गजा और लेबनान में युद्ध विराम के लिए दबाव डालता रहा लेकिन विदेश मंतरी एंटनी ब्लिंकन के ग्यारा दौरों के बावजूद नाकामी ही हाथ लगी वहीं रूस और युक्रेन के बीच करीब 32 महीनों से जारी जंग की बात करें तो कीव की सेना ने रूस के कुर्स्क में घुसपैट का साहस दूर दिखा दिया लेकिन रूस के खिलाफ जंग में लंबे समय तक बने रहने के लिए उन्हें बहुत ज्यादा सैन्य समर्थन की जरूरत है रूस के राष्टपती पुतिन चाहते हैं कि युक्रेनी जमीन पर कबजे के साथ-साथ उसे नाटो में शामिल होने से रोका जाए वहीं अक्टूबर में युक्रेन के राष्टपती जेलन्सकी ने शान्ती प्रस्ताओं में युक्रेन को नाटो में शामिल करने के निमंत्रन को जंग जीतने के लिए एहम कदम बताया था हाला कि नाटों में अमेरिका के सहियोगियों का मानना है कि वो रूस के साथ जंग खत्म होने पर ही यूकरेन को आमंत्रिक करेंगे। कई विशले शकों के मताबिक अगर डोनल्ड टरम्प चुनाव जीतते हैं तो ये यूकरेन के लिए विनाशकारी साबित हो सकता है। टरम्प कई मौकों पर पुतिन की तारीफ कर चुके हैं। उन्होंने मौस्कों के साथ करीबी रिष्टे बनाए और 2016 के चुनाव में उनकी जीत के लिए क्रेमिलिन की तरफ से की गई मदद के आरोपों का भी खंडन नहीं किया। टरम्प बार-बार कहते रहे हैं कि वो 24 घंटे के अंदर रूस यूकरेन युद्ध रुकवा सकते हैं और एक बेहतर शांती प्रस्ताव के लिए दोनों पक्छों को मना सकते हैं। खबरों के मताबिक वो राष्ट पती बनते हैं तो रूस को इस बात की गारंटी दी जा सकती है कि यूकरेन कभी नाटो में शामिल नहीं होगा। साथ ही जीन इलाकों पर रूसी सेना का कबजा है उस पर क्रेमिलिन का नियंतरन भी टरंप के प्रस्ताव में हो सकता है। और डेमोक्राटिक उम्मीदवार कमला हैरिस ने रूस यूकरेन जंग को खत्म करने के लिए कभी किसी योजना पर बात नहीं की है। लेकिन वो यूकरेन को सैन्य सहायता देने का समर्थन करती रही है। फरवरी 2022 में जब रूस ने यूकरेन पर हमला किया उसके बाद से अब तक अमेरिका कीव को 64 बिलियन डॉलर की मदद और हत्यार दे चुका है। सितंबर में प्रेजिडेंशल डिबेट के दौरान कमला हैरिस ने कहा था कि अगर इस जंग में पुतिन जीतते हैं तो वो कीव में बैठे होंगे और उनकी नजर पूरे यूरोप पर होगी जिसकी शुरुआत पोलेंड से होगी। वहीं उक्रेन के नाटों में शामिल होने की बात करें तो बाइडन प्रशासन ने अब तक इस पर अपना वीटो लगा रखा है साथ ही अमेरिकी हत्यारों के रूसी इलाकों में इस्तेमाल पर भी पाबंदी लगा रखी है जिससे जंग को बढ़ने से रोका जा सके।